बिसमिल्ला रह्मान ररहीम और असलाम अलेकुम आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल MBS पाकिस्तान और मैं हूं महम्मध यासिन खान बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे इस वीडियो को क्लिक किया अच्छा जी वीडियो क्या है अभी 2-4 दिन पहले या हफ्ते के यूट्यूब कम्यूटी गाइडलाइन में उस वीडियो को यहां पे नहीं लगा सकता मेरे फेस्बुक पे वीडियो अवेलेबल है मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं लाजमिया आप देखिएगा वो वीडियो में सिरफ आपको हलकी से ग्लिम्स दिखाए आपको आपको अदिया हो जाए यह वीडियो एक जाए आपके वाट्सप के घ्रोप में आहे होगी कहीं न कहीं चीजा आई होगी डिटेइल मेरे पास नहीं आया थी तो मैं इसलियर रुका हुआ था कि मैं आपके साथ ही स्टोरी को शियर करूं और यह चीज़े बताँ कि स्कूषाए, पाकिस्तान का इलाका Babishagawa जहां पी होँ या सवा केStraukारा है पाकिस्तान का इलाका रखाए भाहात का सवानेल साहजम एक ऐसला पाकिस्तान की गधीन्ट का या कि इह भी गधायू कि शायओ कि खोब कर शाम च्वाक पाक्षाय का पाकिस्तान58 वो इसको काफी दिर से नोट कर रहा था और नोट करते करते हैं उसके बाद यह सारा वाक्या हुआ जो कुछ हुआ बेसिकली अब मैं आपको बताता हूं बेसिकली हुआ क्या यह बच्ची है ठीक है यह पहले इस शक्स ने बच्ची को कहीं से अगवा किया अपनी बाइक पर बिठाया और अगर वीडियो में आप गौर से देखे तो बच्ची आगे ऐसे मुबाइल फूल में कुछ कर रही थी मुबाइल फूल लेकर बैठी थी बच्चे हैं बच्चों के जहन होते हैं मुबाइल फूल में आप कोल भी चीज लगा दो तो वो उसके अंदर इन्वाल से बाहर की तरफ आया तो फिर उसने बच्ची को आगे आगे की सीट पे जो पाइक की तंकी होती है उस पर बठा लिया और उसके हाथ में सैल फून दे दिया ताकि वो गेम खेले या कोई वीडियो देख रही हो या कुई कार्टून लगा कर दे दो बच्चों की एज ही होत हैं और उसके बाद वो किसी और भाइक वाले नोट किया कि उस दौरान जब बच्ची इंवाल्व थी मुबाइल फोन के अंदर तो वो उसके साथ कुछ नाजेबा हरकते कर रहा था कुछ मतलब उसके बॉड़ी पार्ट्स पर हाथ लगा रहा था जो उसने नोट किया तो उ जानब जैसी बच्चियां किटनाप होती है तो उस बंदे ने उसको फॉलो करना शुरू किया और आगे जाके उसे रोका उतारा और जब उससे सब चीजे पता की गई तो बच्ची कहां से लागता है तो अगर वो फोर्सली बात नहीं करता तो शायद वो प्रॉपरली चाहिए और शॉकिंग तरीन चीज जो थी जब उस बच्ची से पूछा गया कि बिठा आप इस शक्स को जानते हो तो उसने का जी मैं जानती हूं यह बहुत शॉकिंग था क्या कैसे जानती हूं यह कौन बंद है उसने पता यह मेरा चच्चा है अब बिलीफ करो कि यह चच चीज है कि जो के जब मैंने सुनी तो मैं भी शॉक होगा है मैंने का चच्चा ऐसी हरकत करेगा और वहां पर जो कुछ लोग मौजूद तो उनमें से एक शक्स ने यह भी आगे बढ़के का यार यह इस तरह की हरकत तो यह पहले भी करता रहा है तो मतलब उसे यह फ्री हैं करना है अपने बच्चों के लिए मैं सुरूट करता हूँ इस चक्स को इस आदनी का जो भी नाम है क्योंकि मुझे यह आप यह नाम नहीं कि बेसिकली यह लोगों की नजरों से जरूर गुजरी और उनके वाट्सव ग्रूप में भी आई होगी एक और जैनब बच्च गई सब चीजें पता की गई तो पता लिए को सदा ही अच्छा है जो इसको टॉफी के चॉकलेट के चिप्स के बाहरे अपनी बाइट पे बठाकार और पहले भी इस तरह के बाकिया को कर चुका है मुक्तलिक तरीके से तो यह गाउं की लोगों को पता भी ता लिए सब खामोश है कोई कुछ नहीं कहता इग्जाक्ली यही सारा इंसिडेंट और यही सारा वाकिया जो है वो जैनब के साथ बहुता अगर उस वकत को इस चीज को रोक लेता कोई पता कर लेता कि यह बच्ची को कौन लेके जा रहा है कहां लेके जा रहा है तो जैनब आज अपने एक फैम में आता है यार काश में उस फकत इस चीज को रोक लेता तो यह वाकिन होता तो यह स्टैप उठाना होता है उस शक्स ने स्टैप उठाया यह बच्ची आज बच गई यह अपने घर चली गई और इस शक्स के साथ भी जो कुछ भी वीडियो वारल होने के बार इंसरें प्लीस कमेंट में बताईएगा जहां मैं आप सब को यह से इस चीज बहुत क्लिए करते हैं कि प्लीस खुदारा बहुत जादा हो गया हर रोज तकरीवन पाकिस्तान के अंदर आट से नो बच्चों का रेक हो रहा है मर्डर हो रहा है यह एक अलग चीज है इसके इलावा न इस मुल्क में अपने मुल्क में ऐसा कुछ नजर आता है तो बड़ी तकलीफ होती है इस चीज को लेकिए कि आज भी हमारे दर्मियान भीडियो और तरिंदे रहते हैं और सबसे इंपोर्टन्ट की बताओं सबसे पहले अगर कोई चीज इस तरह की हरेस्मेंट होती है तो कि अजा सबसे सबसे पहले के सबसे साइर कि अपनी यूबश्य आपनी में यूद्धी तो यह अपनी ही चीज आ का था favour वोगी एक्टिविटीज में हैं, कहां जा रहे हैं, क्या कुछ करते हैं, कैसी गैजरिंग हैं, उनके मुबाइल फोन का चेक-इन बैलन्स करें, एज लिमिट से पहले उनको फेट सेल फोन ना दें, यह बहुत सारी चीज़े हैं, तो कि अभी इस वकत यह सबसे बड़ा चीज जो हमाई सुसाइटी का यह है, कि बच्चा अगर चुप नहीं हो रहा, मान नहीं रहा, तो उसके हाद में सेल फोन दे दो, और इस शक्स ने भी इस बच्ची के साथ यह किया, उसको मुबाइल फोन की लालिश्टी होगी, किसी भी बच्चे को देया, उसे यह पता है, जो बच्चा उसको पता है कि इसके अंदर काट्वन चलता है, इसके अंदर उसके मतलब की चीज़े होती है, तो वो फॉराँ उससे अट्रैक्ट होगा, और उसके बच्चा है, अभी तो उसका जहां चोटा है, तो बस यहाँ बे आप लोगों का बहुत शुक्रिया करूँगा आपने वक्त निकाला और मेरे इस वीडियो को देखा, इस पैगाम को पहलाईए, और इस पैगाम को जितना मकसद, जिस लेवल से भी पहलाएं, पहलाएं, कि प्लीज अपने इडगिर, अपने घर के इलावा, अपने सुसाइटी भी नदर रखें, यह भी आप का हाक है, य यहां मुझे इजाज दीजिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताईएगा, इस वीडियो को शेर कीजिएगा, और साथ में अगर मेरी बात अच्छी लगती तो इस चैनल को सब्क्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिस प्रेस कीजिएगा, बेल आइकन को शेर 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 कीजिएगा, बेल आइकन को शे